आपके साथ मैं हूँ सोनाली ठाकुर। मैं आपके धनिवाद करता हूँ कि आप दुनिया के विभिन जगहों से इसमें हिस्सा ले रहे हैं। भारत ने हमेशा वैश्विक दक्षिन और अपने भाईयों के साथ अपने विकास सम्मंदी अनुभव को साजा किया है। वैश्विक दक्षिन का भविश्य में सबसे बड़ा दाव है, हमारी देशों में तीन चोथाई मानफता रहती है। भारत ने हमेशा अपने विकास के अनुभव को वैश्विक दक्षिन के साथ साजा किया है। हमारी विकास साज़दारी से सभी भोगौलिक और विधिक शेत्र शामिल है। उन्होंने आगे कहा है कि भारत ने इस वर्ष अपनी G20 अधिक्षता शुरू कर दी है। सो अब भाविक है कि हमारा उद्देश वैश्वित दक्षिन की आवाज को बढ़ाना है। के बाद से और दिदार के दोरान वहां के पैटेकों के लिए ताज महल बंद रहा था। इस दोरान पुलिस कमिशनर और जिला अधिकारी मौके पर मौझूद रहे हैं और तमाम तैरिके की तैयारी भी इस दोरान की गई थी। वहीं बरेली में बुदभार शाम जमीनी रंजिश में गोलियां बरसाते हुए तीन लोगों की हत्या करने का मामला सामने आया है। पतादे की करीम दो से अधिक राउंड फाइरिंग के आसपास इलाके में दहश्रत का महल देखने को मिला गोली लगने से तीन लोग घायल हो गए हैं रात में ही कई थाने की पुलिस और एस पी तिहाद डिआईजी मौके पर पहुँचे और घायलों को अस्पताल भीजा ग की गैंगवार में घया वारदात की गई है ठाना फरीदपूर में ग्राम तो गोविनपूर में आज गन्येकर गन्ये के लिएकि तक आ ये दू प स्चों बेवाद हुआ जिसमें फारीरइंग फारी और दूश्रा दौर्ज दौरा भी उसका वो किया गय जा इसमें जिसमें एक पच्छी के दो लोग के मौत हुई है और दूसरे पच्छी से एक लोग के मौत हुई है और एक आदमी गायल है जिसको हस्पिरल में एड़िमिट कराया गया है इसमें जो अभी तेहरे मिलेग उसके अधाप मुकदमा लिखे करवाई की जाएगी और पुलिस की ट के साथ यहां पर आया था और उसने पहले पहले आके इन लोग पर फाइरिंग करी तो इन लोग ने फिर जवाबी करवाई करें तो इसमें जो भी तहरी मिलेगे से मुगदमा लिखा जाए अब खबर कासगन से है जहां सफेद रंग की बकरा जो है चर्चा का विशे बना रहा बता दे कि यहां बकरे के कान पर अल्ला 786 लिखा हुआ था इस दोरान बता दे ही कि इसको देखने के लिए दूर दरा से लोग यहां पहुच रहते बकरे की कीमत 15 लाक रुपे बताई जा रही थी उतरप्रदेश के पिलिभी जनपत तेराई का जनपत है नेपाल बॉडर से सटा ये इलाका पहारी छेतर से लगा हुआ है इसी को लेकार यूपी के पिलिभी जनपत में ठंड का प्रगो बढ़ता जा रहा है बीते एक हफ़ते से ज्वादा का समय हो चुका है सूर्य देव ने यहां अपने दर्शन नहीं दिये है ऐसे में जला प्रश्वासन के तरह से कोई खास पुकता इंतजाम नहीं नजर आई है स्थाने लोगों ने अपनी तरफ से अलाव की व्यवस्था करी हुई है वही शहर के प्रमुक चौरहे में कुछ ही चौरहे ऐसे हैं जहां प्रश्वासन द्वारा अलाव की व्यवस्था की गई है इसके लाबा रेंड बसेरों में भी कोई खास इंतिजाम देखने को नहीं मिल रहा है साथी बवतादे की इसको लेकर प्रश्वासन की विवस्थाओं पर तमाम तरीकी की सवाल खड़े हो रहे है थंड का प्रकूप पूरे जिले में बहुत फैला हुआ है और यह तरह से प्राकरतिक आपदा भी है लेकिन प्रश्वासन की तरफ से जो आपने पूछा मेरे हिसाब से कोई लुळे मक्बूल इंताजमात नहीं है जो रेन बसेरे बने हुए हैं वो उन रेन बसेरें में मैं ने मैं ना तो सफाई की विवस्ता है। ना प्रशासन द्वारा पूरी तरीके से वहाँ पे विवस्ता हैं। मुख चौराहों पर अलाव लगाती थी वो भी अपकी वार नजर नहीं आ रहे हैं जो अपनी संस्थाएं हैं जो लोगों की किलब हैं उनके द्वारा अलाव तो नजर आ रहे हैं लेकिन प्रसासन द्वारा इस तरह की कोई विवस्ता यूपिके पहले भे ज्वनपत के बिसलपूर कोतवाली थाना च्वेतर के देवा नदी के नारे बता दे कि अग्या श्रफ की पहचान हो गई है अग्या श्रफ थाना फरीदपूर के 35 वर्षिये प्रेम प्रकाश का है आज पोस्माटम हाउस में आकर पडिवार ने उसकी शनाखत कर ली है दरसर प्रेम प्रकाश च्वेरा जेल में 2006 से हत्या के लिए मामले को लेकर बन था और उसने 18 साल की सजा काटी हुई थी वह प्रेम प्रकाश की सजा तीन जन्वरी को पूरी होज गई थी और वे जेल से बाहर आ गया था बाद में प्तादे की थाना छेतर के रहने वाले अपने मित्र रामवीर के घर वो चला गया था बता दें कि प्रेम प्रकाश के साथ जेल से रामवीर भी रिहा हुआ था परिजनों की माने तो उन्हें रिहा होने की जानकारी नहीं हो पाई बाद में हुई तो उन्होंने रामवीर से जाकर पूछा तो उन्होंने बताया कि वे दूसरे दिन ही उसके घर से चला गया था पडिवार के लोगों ने प्रेम प्रकाश की हत्या का आरूप लगाया है और पिलिभ्यत का मामला है जहां पर बता दे कि यहां पर हत्या हो गई है और प्रेम प्रकाश की हत्या कर दी गई है जिसके बाद से लगाता है पडिजन जो है हत्या करने का आरोप लगा रहे हैं और इस दोरण बता दे कि प्रेम प्रकाश जो है वे जेल में कई साल सजा काट कर बहा आ गया था और इसके बाद से अब उसका शब नदी किनारे मिला है जिसकी उसकी पहचान कर ली गई है बता दे कि यूपी के फिलिभी चनपत के बिलासपूर बिसलपूर कोथवाली छेत्र के देवा नदी किनारे ये अगया शब बरामत हुई है अगया शब थाना परिदपूर के 35 परशिय प्रेम प्रकाश का बताया जा रहा है जिसके बाद से उसका पोस्ट मॉटम करवाया गया है और इस दोरान जो उनके पडिजन है उनका ये साफ तोर पर कहना है कि उसकी हत् के लिए मामले में बंद था और 18 साल बाद उसकी सजा कंप्रीट हो गई थी जिसके दोरान वे तीन जनवरी को पूरा करके बाहर आया था वे जेल से बाहर आते ही पता दे कि भूता थाना छेतर के रहने वाले उसके मित्र रामवीर के घर चला गया था और रामवीर भी प्र कामले को लेकर जाच परताल कर रही है और इस दोरान पतादे की रामवीर से पूस्ताच की जा रही है UPK जनपर श्रावस्ती में एक तरफ जहां योगी सरकार जीरो टॉलरंस पर काम करने की बात कर रही है वहीं श्रावस्ती में रिश्वत लेने आम बात हो गई है यहां पर रिश्वत के बिना कोई भी अधिकारी आपकी सुनने वाला नहीं है खास कर स्वास्त भी भाग में ताजय मामला श्रावस्ती के मुख्य चुकित्सा अधिकारी कार्याले का है जहां पर CMO से लेकर बाबु तक घूस लेते हुए नजर आते हैं इसका वीडियो भी इसके बाबु तक घूस लेते हैं जिसका वीडियो काफी वाइरल हो रहा है इसके बाद से स्वास्त महकमे में हरकम मजग गया है खास बात यह है कि इस वीडियो को CMO ऑफिस में एक बाबु ने ही CMO की वसूली से तंग आकर बनाई है साथी बता दे कि इस मीडिया के सामने ये वीडियो वाइरल होने के बाद से तमाम तरीके के सवाल खड़े हो रहे हैं और आपको बता दे कि मुखे चुकेत साधिकारी के कार्याले में तैनाथ वरिष्ट सहायक कॉमल कुमार ने CMO शार्दा प्रसाथ तिवारी पर गंभीर आरुप लगाया है शार्दा प्रसाथ तिवारी ने आए दिन किसी ना किसी मामले को लेकर यहां के करमचारियों से मूटी रगम एटते रहते हैं वहीं बताया जा रहा है कि CMO आफिस में ज्यादातर करमचारी बिना पैसे लिए ही कोई काम नहीं करते हैं क्योंकि CMO साहब को पैसे की ज्याता जरूरत है और उन्हें करमचारियों से पैसे की डिमान हर समय रहती है मामला कुछ नहीं है लेकिन जिस तरह से भी है हमारे साथ जी मुसाफ गर है जो सोगनी है कि जब से यह मैं जून जुलाई से आये तब से हमारा सोसर करें यह लाओ वो लाओ भी करोंगों करोंगों मैं बहुत परशांदे है मैं इतना परेशान होंगे है कि तुमेरी विला चलता है मैं उसके लिमारी में तबाह हूँ रहा है पैसा को मसल्याद करोंगों कितना पैसा मंगा कि युद्ए कि अचाजारों क्या कहला दोने तुम को मल्ली को भेतेंगी इसके संबन्ध में जानकारी है ने वीडियो का इसा है किसलिए है लेकिन सुबह में वहाँ गया हुआ था मेरे कुमें वहाँ काम करता हूं तो में वहाँ सुबह पहुचा तो सीमो साहब जो हमारे है मानने साधा पता तिवारी जी यह अपने एक बरिष्टा है कि इनकी कोमल कोमल बाबु बहुत पूछा तो हमको देख के रोने लगे इतना संग्यान में है इसके मुझे को जानकारी ने इसके सुबह दिकारी मडावरा द्वारा गाउंगा जाकर पेट्रोल डीजल की बिक्री करने के आरोप में टैंकर को पकर कर पुलिस को सुपूत कर दिया गया है बिते दिनों कस्बा मरावरा के ग्रामिनों और साथी एक पेट्रोल पंप संच्वालन द्वारा श्रिकायत की गई थी कि मरावरा के तहसील छेत्र में एक टैंकर द्वारा नोजल लगाकर गाउंगाउं जाकर पेट्रोल डीजल की बिक्री की जा रही है जो की नियम के विर श्रिकायत का संग्यान लेते हुए उफजला अधिकारी बता दे कि संजे कुमार पांडे द्वारा आप्रिती कर रहे उक्त टैंकर से गाउंगाउ जाकर डीजल पेट्रोल भिक्री संबंदी दस्तावेज तलब किये गए हैं जिस पर कोई दस्तावेज नहीं पाए गए बाद अब कबर 12 बंकी से है जहां पर ट्रक से लदी लक्रियों में अचानक आग लग गई है वहीं सूचना पागर मौके पर पहुँचे थाना ध्यक्ष लोनी कट्फरा गजवेंदर प्रताप सिंग पुलिस टीम और फायर बिकेट की गारियों के साथ मौके पर पहुँचे और क पArtुन देडी के पास कीघटना यह बताए जा रही की से इस तरह की Games शूचे के सामने के सांब आइएस और यह ट्रक में आग लग गई हमें इशका का फश्रक्ष लग लगी सड़क सुरक्षा माह के 5 में दिन पडिवहन में भाग द्वारा रोड वेज पडिशर में निश्रुक स्वास्त एवं नेत पडिक्षन शिविर कायोजन किया गया इसमें पडिवहन निगम और प्राइवेट वहनों के चालकों पडिशालकों और साथ यातायात पुलिस के कर्मियों का पडिक्षन किया गया अपसर पर आम जन्मानस को सडक सुरक्षा के प्रतिजा ग्रूप करने और यातायात नियमों के संबंदी हैंड बिल बतादे की पंपलेट आधी का वित्रन किया गया है पतादे की चालकों से वहन चलाते समय हेलमेट और साथ ही सीट बिल्ड का प्रियोक करने की नियमों का पालन करने की अपील की गई है कोहडे के समय अपने वहनों में रिफ्लेक्ट टेप लगाने और साथ ही उल्टी दिशा ओवर स्पीड में वहन का संचालन ना करने की अपील की गई है और बारा बंकी एक की खबर है जिस तरीके से कोहडे को लेकर लोग परिशान है और कोहडे के कारण तमाम तरीके के एक्सरेंट देखने को मिलते हैं आपस में ही कए गारिया टकरा जाती है इसके बाद से बारा बंकी में एक स्वास्ट परिक्शन शिवर का आयोजन किया गया इसके बाद से वहाँ पर लोगों को पैमप्लेट बागते गए हैं और साथी स्टिकर बाटी गई है और साथी लोगों से अपील की गई है कि कोहडे के समय गारी को अराम से चलाए और साथ ही इस स्टिकर को गारी पर लगाएं के बाग गही गई है और साथ ही तमाम तरह के की बात एक हो गई है जिस तरह के से स्वास परिक्ष़न शिवर का आयुजिन किया गया इसको लेकर लोगों को जागू किया जा रहा था और इस दौराण सुरक्षित याताया से कपड़ को देश दुनिया में जाता देखने को मिल रहा है और वारबंकी में भी ठन का कहर लगातार जारी है ठन के कारण सडक पर गारिया जो है रेंगती हुई नजर आती है और इस दोरान बता दे आपको कि कई बार कोहरे के कारण एक्सिडेंट देखने को मिलता है काफी ग किस तरीके से रॉंग साइट से गारिया ली जाती है और काफी स्पीड में गारी होने के कारण आपस में टक्रा जाती है गारिया इसके बारे में जानकारी दी गई है और साथ ही कोहरे के वज़े से जिस तरीके से इस तरीके की घटना ज्यादा देखने को मिलती है इस वज़े इसे गाडियों को कम स्पीड में चलाने के लिए अपील की गई है। कि हमले के दौरान बाई सड़क पर नहीं गिरा वरना टाइकर तीनों योगों को मौत के घाट उतार सकता था। इसे धर्मानतरन के मामले में एक और बड़ा खुलासा हो है जिसमें इससाईयों को बचाने के नाम पर अमेरिका, कनेडा, लंडन, सहिद, पाकिस्तान में लगवाग 60 करूग आए गए है। पता दे की जिसको लेकर सदर कोतवाली जो आज परताल कर प्रियाग राज नैनी एग्रिकल्चर युनिवर्सिटी के च्वीसलर और साथी वाइस, माफ करेगा चांसलर और साथी वाइस चांसलर सहिद आधा दर्जन से अधीक लोगों को नोटिस तलब की गई है। और जवाब मांगा गया है। वही आज भी लोग कोतवाली पहुँच कर यहां वतादे की अपने अपनी जवाब प्रस्तुत करेंगे और साथी अपको वतादे की जिले के हरी हरगंज स्थित चर्चा में धर्मानतरन के मामले में 15 अप्रेल को 56 लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्च किया गया है। वहीं इस पूड़े मामले में विवेशना कर रहे सदर कोतवाली अमित मिश्रा को इस पूड़े मामले की पैनी नजर है। विवेशन बतादे की अमित मिश्रा द्वारा बताया गया है कि धर्मानतरन के फंडिंग के तार विदेश से जुड़े हुए कि अधर बांतरों वाले बांगरे में हम लोग काफी गहराई से दियोजना कर रहा हैं और उमीद है कि इसमें अभी काफी लोग कामिल होंगे दियोजना के माध्यम से और बड़ी-बड़ी संस्थाइं इसमें इंवाल्व हैं उसमें भी हम नजार रखे हुए हैं बयान लिये जा रहे हैं और इनके आफिसेज वगरे में भी हम सर्च करेंगे सर्च किये नहीं जा रहे हैं कुछ हमें सबूत भी प्राफ्ट हुए हैं जो गलोभन के तौर पे इन लोगों के द्वारा जो है और निश्चित तोर पे हम काफी लोगों के दूत करवाई करेंगे और इनकी कमर तोड़े के रखेंगे हम यह जो जाल खेला हुआ है इनको छोड़ेंगे नहीं अगर इनकी इनका लिंक बाहर दूर तक भी जाता है तो दूर तक हम पीछा करेंगे धन्यवारे पतह पूर का माउमला है जहां पर बता दे कि धर्मांतरन को लेकर एक नया खुलासा हुआ है नई बात सामने आई है और इस दौरान बता दे किसके तार विदेशों से जुड़े होने की बात सामने आई है साथी बता देगी जिसको लेकर सदर कोतवाल, जाजपरताल, प्रियागराज, नैनितार, एग्रिकल्चर युनिवसिटी के चांसलर और वाइस चांसलर सहित आधात्यजन से अधीक लोगों को नोटिस जारी किया गया है और जवाब भी मांगा गया है आज बता देगी की कोतवाली पहुचकर यहां अपने अपनी जवाब प्रस्तूत करने और आपको प्रस्तूत करने की बात कही गई है साथी पता देगी की जिले के हरी हर गज इस थे चर्च में धर्मांतरन के मामले में 15 अप्रैल को 56 लोगों पर मुगदमा दर्च किया गया था और इस पूरे मामले को लेकर सदर कोतवारी अमित मिश्रा ने पूरे मामले पर पहनी नजर बनाए हुए रखते हुए नजर आये हैं और साथी पता देगी धर्मांतरन की फंडिंग के तार जो है वो विदेशी जुड़े होने की बात उर्होने कही है वही हरदोई के पुलिस अधिक्ष्वक कार्याले में आज उस वक्त हरकम मच गया जब एक मामले की पैरवी करने पहुचिया अधिवक्ता पर आरोपियों ने हमला कर दिया बता दे कि पुलिस ऑफिस के कैमपस के बीच तमाम पुलिस कर्मी सामने बता दे कि हमले की संसरी फैल गई देखते ही देखते अधिवक्ता को भीर ने पुलिस कैमपस में घेल लिया हालांकि किसी तरह की पुलिस अधिकारियों ने इस मामले में शांत कराया है पेड़ित अधिवक्ता ने बताया है कि दुशकर्म के मामले में पैरवी करने के लिए सीओ हरपालपूर के यहां जा रही थी कि तभी दुशकर्म के मामले में आरोपियों ने उसे हमला कर दिया उसके कंटपटी पर तमंचा रखकर 5,150 रुपए की लूट भी की गई है देखते रहे हैं नीज्वाल इंडिया नमस्कार